उस रासी का समंजन होना था उसके लिए आवेदन क्यों देगा जब बिजली भी लाता है तो उसमें समंजन क्यों नहीं हो रहा है राज में यह जाना चाहते हैं 26 लाख लोगों की कोई सिकायट इस्टा की नहीं है मानने सदस्कों अगर है तो पाट जबस कर देड़े हम को जखवाले के हमारे इसेंबली के दस लोग सिकायट किया अखवार में खवर चपी मैंने किया अगर मेरा कहना सही है तो मानिये मंत्री जी जात करा ले हम तो आपके इतने वर्स हैं मानिये मंत्री जी है पूरे राज के बिजली वहा की दसा को सुधार दिये अगर मेरा प्रस्ण जायज है महद है तो यह संग्रक्षित करने की जरुगा था इस मामले में समंजन करने के लिए हम कर रहे है कि अगर मेरा 400 रुपया है 4 किलो वाड का 1100 रुपय राजेस कुमार मानिये मंत्री योजना इमान विकास रुखाग राजेस कुमार जी का राजेस कुमार जी का अलब सुचित स्री मुकेश कुमार यादब अब तारांकित पर लिया जाएंगे तुस्री स्रेशी सिंग उत्तर मिला है जी उत्तर प्राप्त है पूरक यह है देक्ष्मोदे कि यह जो खडाईच ग्राम की बात हो रही है इसमें कुल आबादी चार हजार लोगों से भी जादा की है मुझे जो उत्तर प्राप्त है उसके खंड कर के क्रमांग संख्या चार में जो जवाब दिया गया है मुक्य सडक से राशी मोहन के घर तक मध्य विद्यालत तक नाली निर्मान कार्य कंप्लीट है अध्यक्ष मोहदे ये नाली निर्मान कार्य मातर 1.500 फीट का हुआ है और इसकी स्थिती वर्तमान में एकदम जरजर है साथी साथ जो खंड ख का उत्तर मिला है कि इसमें अनुमती की लागत लगबग 35 लाख है इसलिए इस कार्य को ग्रामिन कार्य विभाग द्वारा पूर्ण कराया जाए अध्यक्ष मोहदे ये जो नाला निर्मान और सरक का कार्य है ये आती है महत्व पूर्ण कार्य है क्योंकि घनी आबादी का छेत्र है साथी साथ मुक्य सड़क पे जहाँ पर स्कूल और मंदिर सभी चीजे उपस्तित है अध्यक्ष मोहदे मैं ये जानना चाहती हूँ कि मानिने मंत्री योजना विभाग से क्या इसको ग्रामिन कार्य विभाग से करवाना का का काम करेंगे हाँ या नहीं हाँ तो कब तक मानिने मंत्री परस्ट रूप से लिखा हुआ है कि पंचायती राज द्वारा ये कारें नहीं कराया जा सकता है क्योंकि अनुमति की लागत जादा है कुल 35 लाख का डिप्यार तयार कर आ गया है इस वजह से इसको ग्रामिन कार्य विभाग से के द्वारा ही कराया जा सकता है 35 लाख से जादा है पंचायत से नहीं हो सकता है यसा मनी से सकता रही है माने निया द्यक्ष माने सदस्या अलग से प्रस्ट परें ग्रामिन कार्य विभाग को भेती लिख के छोजे दिया इसके लिए मैं उन्हे धन्यवाद देता हूँ लेकिन दूतिये खंड में 2 किलो मीटर का RDSS योजना के अंतरगत बदलने का कार्ज प्रस्तावित है महोद है माननिय मंत्री जी ने काया कि सितंबर तक हम करवा देंगे मेरा इतना ही अन्रोद है माननिय मंत्री जी से कि केबल बेक्तिगत रुची लेकर जरा पर्स्वेशन कर दीजे क्यों कि वहाँ बड़ी हादसा हो गया था लोग मढ गये थे महोद है इसलिए सहान भूती दिखाते हुए माननिय मंत्री जी से अन्रोद है कि जब आप इतना किये हैं तो थोड़ा पर्सनली इंट्रेस्ट लेके जल्दी करवा दिया जब बूर उची लेंगे आपके करके में स्रीमितलेश कुमार मानिय अध्यक्ष महोद है मानिय मंत्री सनसध्य कार्वभाग उत्तर पर दिजी मानिय अध्यक्ष महोद teşekkür खणे आश्यक्रावत्मक है बस्ति यह है कि संसध्य कार्वभाग दोरा समय समय पर मुक्षची के अस्तर से मानिय बिधायकूं एबंद जन्र पर्तिनिजियों से बेतिकत मुलकात करने के लिए सुबधा अनुसार सब्ता में एक दीन निर्धारित करने का निर्देश दिया गया है तथा अन्य दीनों में भी सुबधा अनुसार उसे मुलकात करने का निर्देश दिया गया है मानिया ध्यक जी, क्या जो निर्देश जारी किये गए हैं, उसके अनुरूप जिला धिकारी या अनिपदा धिकारी उसका अनुपालन करेंगे, सरकार इसको सुनिश्चित करेंगी, क्योंकि जियेस कंग के समय से कई पत्र जारी हो गए, हमने पहले भी प्रस्त किया था, हमको पुरा कुछ है, पूरा, तो क्या सरकार इसका पत्र जारी करके, यह सुनिश्चित करेंगी, दीन निर्धारित करेंगी कि समय मांगने के बाद कितने अबधी के अंदर निश्चित रुप से पदा धिकारी, MLA या MP को समय देंगे, मानिय मंद्री, मानिय अध्यक्ष महदय, मायने माने सदस्के प्रस्न के उत्तर में असपस्ट कहा है महद λέक कि पूनाração असमारित किया गया है सभी जिला रथिकारी को और संबंदित विभाके इठिकारियों को पर्मंदली अयक को पुलिस महानी देशा को सभी छत्रिय पुलिस पुलिस निरीक्षक सभी AHनी महानिरिक्षक, सभी जिला अधिकारी, सभी पुलिस अधिकारी, जिला पुलिस अधिक्षक, रेल पुजी सभी को पत्र के जरीए पुना अस्मारित किया गया है, तो निश्चित रूप से जो सरकार का निर्देस है महोद है, वो अधिकारी निश्चित रूप से पालन करते है महद है और जहां मानने सदस्का कहें से कोई ऐसा सिकायत मिलेगी तो उस पर भी कर्वाई हम दो अजियर जी अध्याक्ष लोगद और जिस पत्र का ये मानने मंतरी जी हवाला दे रहे हैं ये पत्र तो पुरुष से निर्गत है ऐसे जैसे पदादिकारी जो पुर्व के पत्र को निर्गत या सरकार के आदेज का अवेला कर रहे हैं क्या समिछा करके कोई करवाई करने का भीचार रखते हैं महाज़र जी चुकि मिथलेज जी जो हमारे सितामडी से आते हैं लगातार ये दूसरी बार प्रस्था अगर कुछ ऐसी सुचनाय माने सदस के तरफ से मिलेगी तो उस पर कारवाई की जाएगी स्री गुमाकाम सिंग पूरक पुछे माइक दो भाई मानिय अधक्च महुदय आज चनपटिया बिधान सभा में दो पर खंडों में स्वास विभाग द्वारा टेंडर हो चुका 21 में यह कई से अभी तक वहां बिल्दिंग नहीं बन सका और शियों के द्वारा बार बार अस्वासन दिया जा रहा है कि अब हो जा रहा है और जगर नहीं मिलने केकारण पूरके न पुछ रहें कि अभी तक क्यों नहीं बना वहां यह नहीं मानिय मंत्री स्वासवार मानिय अध्यक्ष महुद है मानिय सदस पूरी तरह वाकिफ है कि वहां की क्या स्थिति है लेकिन मैं जिलादिकारी बेतिया को यह निर्देशित करूँगा कि एक मेने के अंदर जमीन उपलब्द कराकर वहां काम सुरू करा है बहुत धन्यबाद स्री रामिसु सिंग रामिसु सिंग स्री बिने कुमार पूरक कुछे जी मानिय है अध्याच महुद है मेरा कोश्चन था कि भरोंदा में अस्पताल का निर्मान किया गया है तरिक स्वास्त के इंदर है वहां महुद है लगवग 8 से 10 पंचाइत वहां प पुरूस कोई भी चिकित्सा पदादिकारिय चिकित्सक पूरें नहीं है तब महुद है कब तक इसमें वहां पे चिकित्सक की मनें थे पर दोस्तापना होगा हमारी कोश्चन ही ही थी महुद है लेकि उत तर में आया कि 2 एनियम है वहां पे और एक cxo है नहीं शिच वो वो अपने उप स्वास्त केंद्रों पर टीका करने जले जाते हैं तो हमको लगता है कि सब्ता में एक दो दिन खुलता है तो महोदय उसको स्वास्त की भाई ये बहुत वड़ी मुद्दा है तो मेरा वही है कि डॉक्टर की पदास्तापना हो महोदय कब तक किया जाएगा यही हमारी मांग है महोदय बरॉंदा का मानिय अध्यक्च महोदय इसमें असपज तोर पर बताया गया यह विचारा दीन है आगे के दिनों में जल्द से जल्द इसके पदास्तापन की करवाई की जाएगा त्रीय अध्यक्च महोदय लेकिन जल्द से जल्द कह रहा है महोदय जितना जल्द हो क्यों कि चिकित्सा के बाद है महोदय समय सिमा बता दिया जाए महोदय जल्द से जल्द बता रहे हैं जल्द हो जागा इस त्री अजे कुमार पुछता हूं सर उत्तर मिला हुआ है और उत्तर के जवाब में जो हमको मिला हमको मानिया मंत्री जी से यह जानना है कि सदर अस्पताल समस्तेपूर और दल्सिंग स्राय अनवंडल अस्पताल में टेक्निशियन के पद कितने सेंक्शन पद है मानिय अध्यक्ष महुद है इसमें अस्तपस तोर पर बताया गया है कि आउट्सोर्सिंग के माध्यम से टेक्निसियन की नुक्ती राजस्वास्त समीती के दुबरा किया गया है लेकिन जो मानिय सदस की चिंता है कि पूरा ये वेकंसी वहां कितने हैं, कितना क्रियेट हो सकता है मैं पूरा लिस्ट इनको उप्लव्ट करा दूँ महुद है, मेरा जहांतेक मुझे जानकारी है कि टेक्निसियन के दो पद वहां सेंक्षन है और दो पद के जगे पर राजस्वास्त समिती ने एक एक पद पर जो है उस पर पोस्टिंग किया है कोई इनसान 24 गंटा में 24 गंटा काम नहीं कर सकता है समस्ति पुरे से जिला अस्पताल में जहां हर रोज हजारों लोग जाते रहते हैं अब एक इनसान के भरोसे अगर एक एक जिसको न्यूक्त किया है टेक्निसियन का तो वो तो उसकी तो एक काम करने की छमता है आठ घंटा से जादा काम नहीं कर सकता है इसलिए हमारा मान्या मंत्री जी से यह जानना है जो खाली पद परे हुए हैं ना सिर्फ समस्तिपूर सदर अस्पताल दलतिंसरा नुमंडल अस्पताल बलकि रोसरा पटोरी पूसा उन जगह पर तो एक भी टेक्निसियन नहीं है इन सारे जगह पर टेक्निसियन के सभी पद को कितने दिनों में भर देंगे अभी अध्यक्ष मोदे अभी टेक्निसियन की न्यूक्ति पर क्या धिन इसको करना है तेकि राज़स्वास समीति के दुवारा वहां आउट्सोर्सिंग से काम लिये जा रहे हैं जो भी पद काली हैं सबको भरने का कारवाई यता सिगर किया जाएगा यता सिगर का मतलब क्या है मैं तो सिर्फ समय चाहता हूँ मुझे समय दे दिया जा और मानिया मंत्री जी एक सेकें लेक सेकें सर एक साथ बस दूसरी बात मुझे इसी होस्पिटल से जुरा हुआ सवाल है समस्तिपूर सदर अस्पिताल में बेंडिलेंटर है और उसमें एक भी टेक्निशियन नहीं है नतीजा होता है कि उसके लाइग जो पेसेंट होते हैं या तो उसको पटना या फिर उसको दरभंगा वेजा जाता है इसलिए मेरा इसके साथ अनुरोध है जी सर्थ यह यह बैठ इसलिए अर्द्रेक्च मौद है क्योंकि मैं इसलिए यता सिग्रिक कर रहा हूं तुरंट चुनाओं में जाना है सको और तुरंट फैसले नहीं हो सकते हैं और परतेक साल पांच साल में पांचों साल कोई ना कोई तीन मेने का चुनाओं हम लोग परक्रिया करते हैं यह पूरी विवस्ता है तो मेरा यही आग्रह है मैं मानिय सदस्य की चिंता को जरूर चाहता हूं कि जल से जल निप्टारा हो और यता सिग्र इसको तुरंट से तुरंट महादेव का मंदिर है वहां अतिकर्मन बहुत तेजी से हो रहा है सरकार को जमीन भी नहीं मिल रहा है पुरवजों ने जो जमीन दिया है और उसका इतना अतिकर्मन हो रहा है कि जमीन का कीमत दिन पर दिन बढ़ते जा रहा है और जमीन खुजना बहुत मुश्किल काम है त सब्सक्राइब कोई किसा परैंसे सब्सक्र呢 tip है 03 म Cantonese करें पराथ eighth सथन में चुकर मालय मुख्यमंत्री जी वेठे हैं और मानड़ी मुख्यमंत्री जी के आशिरवायत से वे अस्पताल का निर्माड हुआ है कटईया में रात्री के समय में मानिय मुख्यमंत्री जब नियातरा के दरवान वा ठहरे थे अस्तानियों लोगों ने उन से आगरह किया था जिसकी वजह से कटईया सहाधत पूर में और मेरा प्रस्ण है कि वहां अस्पतार धाई करोण का बना हुआ है और एक A&M है सुधा कुमारी जो कभी आती है कभी आती भी नहीं ज्यादा duty उनकी लोरिया में रहती है लोरिया जो समदा स्वास्त कंद्र है महोद है मेरी तो मांग है कि वहाँ दवा की दुकान को लोग डॉक्टर वहां रहे हमें डॉक्टर चाहिए और मैं सद प्रति भी नहीं है उनसे वो कैसे चलेगा मानिय मंत्री जी मानिय सदस्की चिंता वाजिव है इसको भी यथा सिग्र हम लोग पदस्ता अपिद करें स्री हरी भूसन ठागूर बचौल स्रीमान पूरक पुछे जी पुरके पुछ रहे हैं मध्विद्याले हैं मध्विद्याले के उपर से तार जा रहा है अब विद्दूत विभाग कर रहे हैं मध्विद्याले को पैसा जमा करें तब हटावेंगे अब मध्विद्याले कहां स सब्सक्राइब स्री विजय कुमार खेमका उत्तर ओल्लाइन आया है अध्यक्ष महुदय और अध्यक्ष महुदय मेरा पूरक है जिससे जुड़ा हुआ इंडिया की सरकार में अध्यक्ष महुदय बिहार से लालतन जुग समाप्त हो गया है और घरगर विजली पहुच गई है और खेत तक विजली ही नरेंदर भाई मोधी प्रधान मंत्री और विहार के मुख मंत्री नितीश कुमार के नित्रित में घरगर विजली पहुच गई है मानिय मंत्री जी ने पूरक है पूरक है अध्यक्ष में होता है मानिय मंत्री जी ने पूर्णिया जिला के लिए जो किरिशी आवेदन है दीन द्याल किरिशी विद्युत योजना के अंतरगर अठासी सो नो और मुख मंत्री किर्शी विद्युत सम्मन योजना भेजवन के अंतरगत तेईस सो सतर मंत्री जी ने बताया है पूरक है जो सेश बचे हुए देरासी सो च्यानवे जो किर्शक आवेदन दिये हैं ओनलाइन मान्य मंत्री जी समय स्वीमा बतावें कि वो कम तक उनके खेट तक बिजली पहुँची है मान्य मंत्री जी के प्रयास से बिजली सब जगे पहुँची है और हम लोग भी संतुष्ट हैं लेकिन मान्य मंत्री जी ने फेज टू जो मुख मंत्री विद्धुत योजना के अंतर फेज टू है उसका केम्प लेके आवेदन शुरू किया है लेकिन ये जो बेरासी सो च्यानवे किसान जो पहले से दो हजार इकीस बाईस तक जो आवेदन दिये हैं हम जानना चाहते हैं उसका विद्धुत कनेक्शन किस सिमें सिमा क्या हो इसमें क्या कटनाई है वो उस फेज में उतना ही पैसा था उतना ही फेज वन में दिया गया अब दूसरा फेज का काम प्रार मोच्टुका सभी लोगों से आवेदन मानिये सदस दिलबाब में और उसकी करवाई की जाए ठीक है अब फेज टू में जो पैसा उसमें अभी तर देना पड़ेगा कर दीजिए विशेश दियान रखें पूर्णिया बढ़ेद्ध्या आप पूर्णिया में कहां चले के मानिये मुखमंत्री इस हाउस में अभी उपस्थित है और आज उनका जन्म दिन है इसलिए हम लोग सम पूरक पूछिए पूरक पूछिए पूरक अदक्ष महाद है यह लगातार मेरा कोश्चन आता रहा है मानने मंत्री जी को कितने बार हम धनवाद भी दिये हैं लेकिन सचाई बात है कि पूरा सहर जो नगर निगम है अब पूरा पंड़ावर बिहार में वन टू टेन में जो सहर कावी रहेगा वहां इंडस्ट्रेल एडिया भी है पंड़ा तो सिर्फ आग्रा करना था कि अब कितन कब तक माने मंत्री जी को जल्दी करवाई की जाए जुरत की जाए हो गया है स्रीमती गात्री देभी हूरक पूछिए गात्री जी पूछती हूं अध्यक्ष अध्यक्ष मोदे मैं मंत्री जी से पूछती हूं कि आगे से आश्रित को महिना दो महिना के भीतर में ही अनुग्रा रासी मिलने का इस पर कोई विचार करेंगे अध्यक्ष मोदे इसके लिए मैं धन्यवाद पहले देदी और इसके अलावा चुकोई घटना घटती है तो दो महिना के अंदर में उसका रासी दिलाने के काम करेंगे अध्यक्ष मोदे वस्तु इस्तिती यह है कि अनुग्रा नराइन मगद मेडिकल कॉलेज गया के समीधा पर चतुरवत्य कर्मियों को परतिमा मांदे की रासी 14,800 है जिसमें से नियमान उसार 10% आईकार की कटवती कर 13,320 रुपय का भुक्तान किया जा रहा है राज स्वास्थ समिती विहार के आदेश संक्या 5,762 दिनांग 31,2024 द्वारा राज स्वास्थ मिशन के अंतरगत सम्भीदा के अधार पर नियोजित पर री चारी का मांदे 12,000 निर्धारित किया गया अनुगरा नरायन मगद मेडिकल कॉलेज गया के संबीदा गद चतुरवर्गिय कर्मियों को राश्टिय स्वास्त मिशन के अंतरगत संबीदा के अधारपन योजित परिचारी के मांदे के अधीक मांदे प्राप्त हो रहा है अता मांदे बिर्धी का मामला विचाराधिन नहीं है महोदे 14,800 मिल रहा है उसमें से भी 15,00 रुप्या काट लिया जा रहा है कम से कम इसको बहा दिया जाए आपके माध्यम से हम मान्यमंत्री जी से आग्रा करेंगे जो चतुर्त बर्गिये कर्मी है उनका जो महांगाई के कारण महोदे 14,800 मिलता था उसमें भी 15,00 काट के मिल रहा है तो उतना में भरन पोस्टन में दिक्कत है महोदे कम से कम इसको बहा दिया जाए महोदे अध्यक्च मोदे मैंने दो चीज कहा कि एक तो यह अभी जश्च चिठी निकला एक 31,2024 को निकला अभी तुरंट इसका सभी लोगों का मांदे बढ़ाया गया है और अभी तुरंट इस पर विचार नहीं किया सा श्री अजमीद्रे सिडेव पुल्चता हूं एक मिटच्छ मैं माध्यम से मान्यमंत्रीजी से पूछना चाहती हूं कि ममता करे करता जो बहुत दिनों से पूछता हूं पूछता हूं अलाग से प्रश्ण करिएगा पूरग पूछे पूरग में है हासा पंचायत में डाग विला चोरह के पास उप स्वास केंद्र के और वहां मेरा गॉँ है इसलिए मानिया मंत्री जी से आग रहा है जो एक सुवास केंद्र हमको सुवास केंद्र बन बादिया जाए ताक बंगला चोड़ा बैड़ जाए मानिया देक्च मोदे हम लोगों ने असपस तोर पर जवाब में कहा है कि निवीदा की प्रकिरिया की जा रही है यता सिग्र मा पूछिए जब्रकार जी अद्यक्स मोदेब उत्तर प्राप्त है मेरा क्वेस्टन था कि मेरे अस्पताल में कॉमन वेल्ट सेंटर में अल्ट्रा सॉंट की बेवस्था नहीं है और सदर अस्पताल जो जीला मुख्याले का है वहां भी नहीं है जवाब है कि रिफरल अस्प अस्पताल में बेवस्था होगी जहां भी से सक डॉक्टर है तो सदर अस्पताल जैसे महत्पूर्ण अस्पताल डेफरल अस्पताल फॉर्विस्गन जैसे महत्पूर्ण अस्पताल में कब तक भी से सक डॉक्टर की पदस्थापन होगी ताकि वहां मसीन रखा हुआ मानिय मंत्री जी से अनिया अध्यक्ष महद है जवाब असपस्ट है कि इसकी परकरियाद चल रही है अल्ट्रासॉंड सेवा संचाली तो इसका निन्ड़ लिया जाएगा यता सिग्र इसको करवाएगा जाएगा अध्यक्ष महद है मानिय मंत्री जी बैठे हैं और स्वास्ति वाइग के अधिकारी भी बैठे होंगे कि मुझे जो जवाब मिला है इस जवाब में लिखा गया है कि जीन अस्पतालों के बारे में मैंने का है डुम्राओ नवा नगर केसर्ट चोगाई एगे वहाबे पर पदो की संख्या बताई गए है मैंने सवाल पूछा है कि संख्या कम रहने से वहां OPD और आकास्मिक और रातरी कालिम सेवाब पर भावित होती है vivre नहीं इसका जवाब तो इसमें दिया ही नहीं गया है यह सिर्फ आंकड़ा दिया गया है मैंने तो इसी आंकड़े के सवाल इस इसी आंकड़े का अधार पर सवाल पुछा था तो जवाब में भी उसी आंकड़े को छाप देने से मुझे क्या मिलेगा जबकि बात पूछा है कि क्या यह बाद सही है कि बखसल जीला के विभिन अस्पतालों में डॉक्टर की संख्या कम रहने के वजह से आकस्मिक सेवा और OPD सेवा परभावित होती है कि नहीं यह मेरा पहला सवाल बने इसका जवाब तो है नहीं इसमेह पूरक पूछे का पूछ रहा हूं इसका जवाब है नहीं यह पहला पूरक है मानिय अध्यक्ष मोदे जवाव एकदम असपस्ट है मानिय सदा सिधर उधर मत भूमावे वस्तुत इस्तिति यह है कि अनुमंडलिया अस्पताल डुम्रा प्रात्मिक स्वास्त्र डुम्राओं में सुक्रित आट पर ब्रॉद दो है प्रातमिक स्वास केंदर चौगाई में शुकृत आठबरूद तिन ठीक है इस्तिती बताई गई हैं तो और साथ-साथ यह बताये गया कि हनुमंदल अस्पताल लुम्राओं में एक रॉपय इसंथ्य पदस्तापित है जिनאן बारे में इन्होंने चर्चा किया है कि हड़ी तूट जाता है तो दुरगट्टा में हड़ी तूटने के दौरान उसके प्लास्टर नहीं किया जाता है उसकी चर्चा इन्होंने किया और सेश जो पद रिक्त हैं उसके विरूद पदस्तापन की करवाई की जाएगी स्वास्त मंत्री जिससे हम लोग बहुत उमीदे हैं वहीं तो मैं कह रहा हूं मैंने तो पढ़ा जो लिखा है सर ने उसी को पढ़ा मोदे मैंने पूछा है कि यह पद रिक्त है तो क्या इसके वजह से अकस्मिक सवाय ठप रहती है इसको हां और ना में जवाब देना है मुझ कि जिसका जवाब नहीं मिला दूसरा सवाल मैंने पूछा है और यह उपरेशन का जवाब होता है कि लिखना जाहिए था कि कभी प्लाश्टर होता है मैं कहना चाहता हूं कभी नहीं होता है जो भी डॉक्टर है उनका बगल में प्राइबिट क्लिनिक है कोई आता है तो अपने प्राइबिट क्लिनिक में भेज़ देते हैं और वहां प्लाश्टर होता है पूरा अस्पतालों के हैं सित्य है महोद यह मैं पूरक के रूप में मन्नी मंदरीजी से जानना चाहता हूँ, ये तो वास्तवि historically है, और ये बात अस्पश्ट है कि आकास्मिक और राती्क कालिक आलीज़ा नहीं चलती है, पूरक ये महदे, मैं यह जानना चाहता हूँ कि इतनी, इतना दुर्दशा है इतना बुरा हालत है आधा भी डॉक्टर नहीं है मौद है एक ट्याई डॉक्टर है तो मैं पूरक यह पूछना चाहता हूं कि अगर सरकार चाहती है कि राज्य में बहतर स्वास सुविधा बहाल हो सके तो उसके लिए क्या यथा शिग्र अभी सर नहीं है चुनाओ मैं चाहता हूं चुनाओ नहीं बात हो सर चुनाओ के पहले यथा शिग्र क्या डॉक्टर की नियुक्ति होगी जिसले कि वहां के लोग अजयान बसक है मानिया सदस्की जो चिंता अध्यक्ष मोदे इनके ही यथा शिग्र पर कारवाई करूंगा अस्वस्त करत अध्यक्ष मोदे पूरक है 28 डॉक्टर के अगेंस्ट में 9 डॉक्टर की बहाली है जहां 18 के अगेंस्ट में 3 आठ के अगेंस्ट में 3 पूरे जहां स्वास्त विवस्ता इस तरह का है मोदे एक दबाव है और PMCH में दबाव बढ़ जाता है में दबाव बढ़ जाता है मेरा यही पूरक है कि जो डॉक्टरों का पद इतना बड़ा ज्यादा है और वहां पद पर नियुक्त महज बहुत कम है उसको भरने का कब भरने का यह था सिक्रम और संतुष्ट को प्रश्ट करता बैठिये स्री मनोच कुमार यादब स्री मनोच कुमार यादब स्री स्री कांत यादब स्री स्री कांत यादब स्री मितलेश कुमार स्री मितलेश कुमार आगे मितलेशी मितले जी बढ़ गया है तुछी संजय सराओगी यह पोछता हूँ अध्यक्ष महद है उत्तर मुद्रित है अध्यक्ष महद है लेकिन मैं यह जानना चाहता हूँ अध्यक्ष महद है कि कोई समय सीमा विद्दूत विभाग ने बहुत बढ़ियां काम किया कोई अगर सरकारी पोलतार से करेंट से मिर्थी हो जाती है तो चार लाग का उसको मुवावजा मिलता है मेरे परस्ण करने के बाद उन दोनों को चेक पहुंच गया लेकिन मैं मानिय मंत्री से यह पूछना चाहता हूं कि डेडेर साल हो जाता है कोई समय सीमा जो है मानिय मंत्री जी तै चाहिए जो महत्री का उसको मिल जाए मुवावजा जो मिर्थू होती है उसकी जांच उसमें थोड़ा बक्त लगता है जल्द से जल्द इंस्ट्रक्शन दिये जाएगे कि जितना जल्दी से जल्दी हो जांच करके उसका प्रिक्री आप्रुणा कर दिया तरी दिसी कुमार मिल गया हुआ है मंत्री जी को बहुत बहुत धने बाद त्री राम बिर्क सदा त्री बिजे कुमार त्री बिजे कुमार त्री बिने बिहारी अध्यक्ष महोद है पस्वी चंपारन बिहार का सबसे बड़ा जिला है 5228 किलोटर का और पस्वी चंपारन में मात्र तिनी अनुमंडल है जब कि बगल का जो जिला है मोतिहारी पुरवी चंपारंद उसमें छाव अनुमंडल है तो यह मेरा पुरक है कि नगर पंचायत मच्छरगावा को और राम नगर धनाहा और बालमिकी नगर इन सभी को सरकार जो है अनुमंडल बनाने का विचार रखती श छरगावा है ना प्रस्ट नमर 1412 आप कुछ और पर जा रहे हैं हाँ 1412 हमारे जो नंदनगर है यह नंदनगर जो है यहाँ पे इसकी जो जमीन है उसकी जमीन को अतिकर्मित किया गया है और पूरा किये है कि संदरी करण कब तक किया जाएगा ताकि वहाँ पे आतिकर्मन मुक्त हो उसके बावंडरी हो अधिकर्मित करण के प्रबंधन महोदे है इसे ट्रांसफर कर दिया गया है कला संस्की दिभाग को गया जवाब आपको जाएगा बादी त्री राम परवेश राय पूरक पुछे राम परवेश जी उत्तर संग लगना है जवाब आया है मैं संतूर्ष हूं लेकिन मेरी चिंता है कि चिकित्सा अनुदान के लिए अबवेशन प्राप्त होते हैं लेकिन उसमें कई महिनों लग जाते हैं अनुदान सुकृध करने में अनुदान सुकृध भी हो जाते हैं तो मैं सरकार से जानना चाहता हूं कि जाबेजन प्राफ्टी के साथ से दोष दिनों के भीतर रासी बेमुत कराने का विचार सरकार रखती है क्योंकि रासी जाते जाते बहुत से रोगियों की हिस्तिती बिगर जाती है बहुत से रोगी मर जाते हैं इसलिए समय रासी भेजा जाए और रोगियों का इलाज कराया इसमें तो सपस्ट है अब तो सप्ते में दो दिन हो रहा है और इसके साथ साथ जो सुक्रित और और सुक्रित में सिर्फ जानकारी दे रहा हूँ लगातार चाहे वो बीस 21 का मामला हो 93 क्लो रुपिया पूरे बिहार के लोगों को स्वास्तिवा के लिए दिया गया जिसमें 13,155 आवेदन आए उसमें 11,180 सुक्रित किये गये उसके बाद 21,22 में 20,000 आवेदन आए 20,628 जिसमें 17,560 सुक्रित किये गये उसी तरह 20,23 के 34,813 आवेदन आए जिसमें 30,992 सुक्रित किये गये इसलिए बहुत लेट का प्रोसेस नहीं है इसके बावजूत सरकार जरूर विचार करी है कि इसको मेडिकल कॉलेज में आगे केस्तर पर इसको भी कंद्रित करने का काम करें महोदे महोदे मंत्री जी का राशी राशी सुक्रित होता है मैं इस बात से सौमत हूं लेकिन पैसा जाते जाते बहुत से रोगी अस्पताल में अमर जाते हैं इसलिए समय समंधी तस्पताल में वहराती चली जाए मेरी यह चिंता है मंत्री जी धिया रखेंगा आपके बात का स्री बिजे कुमार स्री छत्पती आदब कुछताओ सर उत्तर नहीं प्राप्त हुआ है सर मानी मंत्री पढ़ने भाग छत्पती जी का उत्तर पढ़ दीजे महोदे खड़िया प्रखंड मुख्याले के पास अवस्तित पोखर घाट निर्मान समंधी यूजना को बीतिय वर्ष 24 पतीस ब्लॉक बंचाय डिवलेप्मेंट प्लान में समलिक कर लिया गया है उक घाट का निर्मान महोदे कार बीतिय वर्ष 24 पतीस प्रादम कर दिया जा है ना तुसको पुझा पार्टर सुविधा होती है ने तुझ बुझुर गादी में एक घुमने फिर्ष विदा होती है उखाट जब तक बन जाती है तरकार के द्वारा पूरक पूछे पूरक कोच रहे हैं को घाट कर निर्मान अभी तक नहीं हुआ है कब तक सरकार कराई माने मत्री जी अगया है अगले भीतिवर क्राम शुरू करते हैं तोरा साथ करें इसी जुरा हो मुमला है देवी सुर्या जै हमारे जो गंड़क किनारे जो घाट है उसका भी बर्सों बर्सों सिर्मान ने हुआ है हम साथ उसको भी संग्यान में डाल दिया जे नहीं है जो प्रश्न में इसका जिक्राएं प्रश्न से बाहर ने तरी देवेश काम सिंग पूछता हूं पूरक कुछ यह उतर पूरक पूछना है माननिय अध्रक जी के आदेश से क्या माननिय मंत्री जी बताने का कश्ट करेंगे कि आयुष्मान भारत योजना के तहत हमारे यहां और वेलफेर योजना लागू की गई इसमें चीचोंस के पद सिजित हैं वहाँ जब नच्पद स्थापिती होती है तो उनको सतर से एक लाक तक का वेतरमान प्राप्त होता है और अने लोगों को 32,000 सिर्फ प्राप्त होता है इस पर भारत सरकार का कुछ निर्देश भी है कि इनको समाहित करके इनको भी उतना दिया जाए इसके बारे में क्या सरकार विचार रहे हैं बानिया द्यक्ष महदे मैं इसकी पूरी समिक्षा कर लेता हूँ लेकिन अभी जो रेट है वो बड़ा सपस्ट है कि CHो को 25,000 रुपिया मान दे देना है और साथी साथ 15,000 हो गया समिक्षा करेंगा पूरी बात की उसमें भारत सरकार कर निर्देश उस पर कारवाई कर लिया है इसकी लामत खाहां है कि अधिल साब पूरा कुछे है कि हमको उत्तर प्राप्थ है और मुझे गालिप का शेर याद आ गया कोई उम्मीद बर नहीं आती कोई सूरत नजर नहीं आती पहले आती थी हाल दिल पे हसी अब किसी बात पे नहीं आती सारे आठ साल से मैं खुद इस सदन में इसी तरह के शिकासा जवाब स्वास के मामने में सुन रहा हूँ अभी आपने कहा है कि यसा शिक्र हो जाएगा मैं उसे विश्वास करके बैठ जाता हूं धन्यवाद श्री रमबली सिंग्यादब पूरक पुछे रमबली जी उत्तर उपलब्द नहीं है मेरे पास उत्तर उपलब्द नहीं है महुदे मेरे पास उत्तर आप पढ़ा नहीं होगा मानी मंति स्वास भाग उनका उत्तर पढ़ दीजे मानी अध्यक्च महुदे वस्तु इस्तिती यह है कि प्रात्मिक स्वास केंदर घोसी का अस्पताल सांती बनाय रगे वहम हावासिय भवन जरजर होने के कारण यह मनरेगा भवन में संचालित है निर्मान एजेंसी बी एम एस आई सियल से इस कार्याले के पत्तरांग 186 ब्राकेट 10 दिनांग 28 दो दोजार 24 के दुआरा प्राकलन की मांग की गई है प्राकलन प्राप्स होते ही वीद परकिरिया अनुसार श्कृति की कारवाई की जाएगी अध्यक्ष महोदा है पीछले बजट सत्र में मेरा गयर सरकारी संकल्प था महोदे प्रात्मिक स्वास्त के अंदरे घोसी कावासिये भवन और अस्पताल भवन बनाने के लिए सरकार दोरा स्वासन मिला था कि इसी बितिये बर्स में मतलब 23-24 में बनवा दिया जाएगा तो क्या हम लोग सरकार से जानना चाहेंगे कि क्या इसी बितिये बर्स में बनेगा तो इतना जल्दी नहीं मैं समझता हूँ लेकिन क्या इसी बितिये बर्स में निर्मान कार सुरू हो जाएगा महोदे मानिया दक्ष महोदे मैंने असपस्तोर पर कहा कि 28-2-2024 को प्राक्लन बनाने का आदेश दे दिया गया है जैसे ही प्राप्त होती है उसे ही सुकृत करके काम सुरूप गया है महोदे एक समय बता दिया जाए महोदे कब तक ये उमीद रखा जाए कि सुरू हो जाएगा होसी असपस्ताल निर्मान ये मैंने तो असपस्त कहा देक्ष महोदे का 28-22 को मतलब दो दिन पहले हम लोगों ने प्राकलन मराने का अदेश दिया है जैसे ही प्राप्त होता है शुकृत कर देंगा ठीक है जी राम सिंग राम जी पूरक पूछे राम सिंग जी जी मैं पूरक पूछता हूँ में जो प्रस किया था उसके उत्तर जो आया है वो स्वास्त्रोंप के अधर में अतिर्फ प्राद्वी स्वास के देश पर श्वास्तर बार, जिसमें बैट tulee के लाये कोई जगह नहीं है अब मेरे प्रस करने के बाद मैं एजर्शी जाकर जाज करके उतर दिया 28 दू को इसलिए मैं जन्दा चाहता हूँ कब तक बन जाएगा मानिय मंत्री मानिय अध्यक्ष मोदे इसमें अस्पास तोर पर बताया गिया है कि इसका आकलन किया जा रहा है आकलन जैसे ही प्राप्त होता है तो पूर्या इस्ट्रक्चर किस तरह बनाया जा सकता इसको शुकृती तुरंग अगले वितियो वर्ष में देदेगी बहुत वर ध्यर्वाद मानिय मनती जी को डप्टर सियन गुपता उरक पुछी है गुपता जी जी, जो सरकार के तरफ से प्रश्ण का जवाब दिया गया है, उसमन में अधक्ष मोदे मैं ये कहना चाहूंगा, कि आज की जुग में जाज का मुद्व काफी बढ़ गया है, जाज सुबदाय उपलब्द है अच्छी बात है, लेकिन जाज की उपलब्दा नहीं है, मरीजों मरीजों को परशानि मोडरी है, उनके पैसे का अपवय हो रहा है, सरकार को इन बातों पर ध्यान रख कर चाहिए, और जल्द जल टेक्रिशन की बहाली हो, इस पर सोचना चाहिए, जरूर सोचे की सरकार, श्रीब बिने कुमार, श्रीब बिने कुमार, पूरक पुचे बिने मैं मंत्री जी से बोले थे कि वहाँ पे लोग आठ वरस से पांच वरस से चिकित्सा पदाधिकारी या हेल्ट मनेजर एक जगा पदस्तापीत हैं और ड्यूटी मेला परवाही महोदय लोग करते हैं ये गुरारू का मामला था तो उस समय हमारे मुहरम में नहीं थे तो उस समय जिला पदाधिकारी उन लोग को बेतन बंद किये फिर दोवारे जब अन्वंडल पदाधिकारी गए ते उस दिन भी मैं मौजूद था तो महोदय वहाँ पे ये सुधार कैसे होगी और एक ही जगह पे अगर कोई आठ बरस दस बरस से पदस्तापित है तो इसको इन्हों न नहीं रहेगा मोज़ा वह ब्लॉक लेवल का वाई समुधाइक स्वास्त के अंदर है अभी तो नयाब भवन का विद्गाटन मानिय मंत्री जी के द्वारा किया गया है तो वहां प्राइब दौक्ट्रों की बाहली किया जाया और तुद्मने विविधी विवस्ता को सुध नारा जाय महुदा है वो साथ कलोर के लागत से लगवा का अस्पताल बनाया गया महुदा है अध्यक्ष महुदे मैंने असपस तोर पर इस पर बताया है कि जाच के उपरांत डॉक्टर मजहर हुसेन साब का वहां पर जो है बेतन रोक दिया गया है और कारवाई की जा रही है और इसके बाद जो डॉक्टर बचे हुए है या अन्य पदास्तापन करना है उसको जून महां तक पूरा कर लिया जाए महुदा यह बोले कि बेतन रोक दिया गया फिर बेतन चालू भी हो गया हेल्थ मनेजर जो है वहां पे उनकी क्यों नहीं ट्रांसपर की जाती है मानिय सदस लिख के दे दें इसको जल्द से जल्द कारवाई की जाए जिमती प्रतिमा कुमारी पूछती हूं सर पूरक पूछे प्रतिमा जी सर सवाल का जवाब नहीं देखे है मानिय मंत्री जी को बोलिए कि जरा पढ़ दें फिर प्रतिमा कुमारी जी का जवाब नहीं म के राजा पाकर के प्रखन सहदेई बुजूर्य अन्त्वरगत पोहियार पंच्टायद के वार्ड नम्मर नौ साथ इस्थित दलित बस्ती में गर्मी एवंग ओवर्लोड के कारण केबूल फॉल्ट हो गया था जिसे अभिलम बदलबाने की कोशिश की गई परन्तू टक्निक की काजयाल में संपर्क अस्थापित कर इसे सुधार कराई जाती शक्ती है वो गोगताओं को सुधा के लिए मिपर सुधार रेट प्रटेक मा दूसरे सनिवार को प्रसाखा अस्थार पर क्या जाता है समय समय पर संपोशन का काज किया जाता है ताकि केबूल फॉल्ट की सम जब हम गाओं में गया तो गाओं की महिलाओं ने कहा कि मैडम हम लोग साम को ही खाना बना के सो जाते हैं चुकि दस रुपया में जब मंबती लाते हैं अधा घंटा भी नहीं जलता है बच्चे पढ़ नहीं पाने उसके बाद बिजली इन्होंने जोड़ा लेकिन जब बि जी जी अपने खेसे किए दिटेल निए जांच करवा गहाते हैं जी पिल्कुल सर धन्यवास सर श्री सिधार साऱाब सिधार साथ。 श्री्दीर श्री जीम राज प्री जीम दात अथ हुट अचम्ने उस पानिता उन्हें उस ए? माने मत्री स्वास भाग उत्तर पढ़ लिए इनका माने अध्यक्ष महुद है उत्तर सुकुरात्मक है वस्तुस्तिती यह है कि बाका जिला के निकरती जिलो तता यता भागलपूर में सरकारी चिकित्सा महाविद्याल है अस्पताल भागलपूर संचालित है जमुई जिले में सरकारी मेडिकल कॉलेज अस्पताल निर्माना धीन है तता मुंगेर में सरकारी मेडिकल कॉलेज के निर्मान की योजना सुकृत है उप्यूक्त परिछेत में वर्तमान में बाका जिला में चिकित्सा महाविद्याले का प्रस्ताव सरकार के सक्षम समक्च विचारा दिन नहीं है पुरा जिले से यह परिचीत है सरकार ने आपकी बात सुनी है सबाविक है मुंगेर भागलपूर और जमुई में हस्पताल यह तो चल रहे हैं या निर्माना धीन इसके बाद तो बाका ही बनना है जरूर बनेगा इसमें कहीं दोंबत करें स्री हरुन संकर प्रसाद पूरक पूछी हरुन जी जी अध्यक्ष महद है मेरा पूरक इतना ही है कि मैं मानिय मंत्री जी से जानना चाहता हूं कि मेरा प्रस्ण है कि बासो पटी में बिद्दुत अब आपूर्ति अबर प्रमंडल कारजाले संचालित हो अर्थात वहां SDO का पूद है असिस्टेंट इंजिनियर है महद है मानिय मंत्री जी ने किरपा करके वहां नवसर्जित बनाया भी है लेकिन वह अबर जो SDO है वह इन्होंने अनुमती दे दिया है कि किराया पर लेकर आप कारजाले चला यह लेकिन यह जैनगर में आवास रखे हुए हैं इसलि मानिय मंत्री जी आपके इस फर्श है कि आपने आदेज किराया पर लेने के लिए मानिय ससका कहना है कि किराया पर लेना नहीं पूछती हूँ पूरग उत्तर मिराना को माने नी मंत्री जी पढ़ दें सरा जवाब माने मत्री स्वास्त वाग माने अध्यक्ष मोदे वस्तु इस्तिति यह है कि राज में वर्ष 2012 से एंबूलेंस का परिचालन राष्टिय स्वास्त मिशन एन एचम भारत सरकार के दिसा निर्दिसों के आलोक में निविदा के माध्यम से चैनीत और सोस एजन्सी के दुवारा किया जा रहा है विदित हो कि फरवरी 2014 में एंबूलेंसों की प्राचलन की अनुबन अब्दी समाप्त हो जाने तता एंबूलेंस परिचालन निविदा से संबंदित मामला मानिय उच्छ न्याले पट्टा में लंबित रहने के कारण नहीं निविदा के संपन होने में बिलम हुआ था जिसके कारण उक्त संकरन काल में संदर्ध तदर्थों दिवस्ता के तहट राज के जिला स्वास समीती के माध्यम से एंबूलन सेवा का परिचालन 2014 से जुलाई 2017 तक तदर्व रूप से किया गिया 2017 में निविदा संपन हुई होने के पस्चाद निविदा के माध्यम से चैनीत ओट्सोर्सिंग एजन्सी के दुआरा टॉल फ्री नंबर 102 के माध्यम से पुना अगस 2017 से राज के संपून जिले में 102 एंबूलन सेवा का परिचालन लगातार किया जा रहा है वस्तु इस्तिती यह है कि राज के आम लोगों द्वारा टॉल फ्री नंबर 102 पर कॉल कर अंबूलन सेवा निसुल्क प्राप्त की जाती है परंतु तक्निकी या अन्न कारणों से टॉल फ्री 102 के माध्यम से यदि अंबूलन सेवा भुक नहीं हो सका या आईडी जेनरेट नहीं हो पाए तो सम्मंदित जिल अस्पताल अधिक्चक या उपाधिक्चक या परवारी परवारी चिकिचा पदाधिकारी अस्पताल परवंदक के निर्देश पर एंबूलन्स की मांग करने वाले मरीज को एंबूलन्स सेवा उपलब्द कराई जाती है विदित है हो कि राज में 102 एंबूलन्स सिवा के तह संचाली सभी एंबूलन्स के परिचालन से संबंदित संधारित लॉग बूक का सत्यापन संबंदित अस्पताल स्वास संस्तान के अधिक्चक उपाधिक्चक परवारी चिकिचा पदाधिकारी द्वारा किया जाता है जिसके पसाधी एंबूलंस के परिचालन वह का भुकतान संबंदी जिला स्वास समिती दुवरा किया जाता है इतना विसी जवाब है अब क्या है मेरा पूरा किये है मौदे की जो जनेरेशन होता है जो आईडी जनेरेट होता है वो कभी भी फोन नहीं लगता है, maximum फोन नहीं लगते हैं नतीजा ये होता है कि ambulance खड़ी की खड़ी रह जा रही है और private ambulance यूज हो रहा है जो मनमाना ढंक से मरीजों का मैं पूछा चाहती हूँ कि क्या सरकार स्वयम हॉस्पिल के प्रभारी को ये सिस्टम हाथ में देना चाहते हैं डारेक्ट, सो दाट मरीजों को डारेक्ट ambulance के विवेस्ता हो सके है मैंने मंतीज मैंने असपस तोर पर अधरक्ष मोदे बताया कि टॉल फ्री नंबर पर यदि आईडी जेनरेट नहीं होगग जो अधिक्षक हैं या डिप्टी सुप्टेंडेंट हैं या परभारी हैं उनके माध्यम से भी ambulance उफ्लप्त कराया जागा अब रस्टम्तर काल समाथ हुआ एक और पूरक था कि क्या ऐसा कोई notification निकला है किसी अधिक्षक के विशे में या परभारी यदि हो तो उसे अस्पिताल में कहीं पर बकायदे नोट करा दिया जाए है चिपका दिया जाए है तो दर मरीजों को ये जानकारी नहीं है सबको जानकारी मिल जाए उसको दिखवा लेंगा जिए धन्यवाद अब प्रश्न उत्तर काल समाथ हुआ जिन प्रश्नों के उत्तर तयार हो उन्हें सदन प्रथल पर रख दिया जाए अब करस्कन प्रस्थाऑ की सुचने ली जाएगी मानी सदन आज जिनांग 14 के लिए निम्न मानी सद्थों سے करस्कन प्रस्थाऑ की सुचने अप्राप ख भी है जिवति पतिमा कुमारी स्री अजी सर्मा आज कदन में गैर सकारी सरस्थों के कारण रहारित हैं जिनमें गैर सकारी संकल के लिए जाएंगे अच्छा बिहार विधान सभागी प्रक्रियाता कारसंचारनी वावली के नियम हमने इस एक हम सेंतालीस दो के तहट नियमाने कुल नहीं रहने के कारण कारसंचारन प्रस्थावगी सभी सुष्थनाओं को अमान निकिया जाता है अब आज सारे बारता के सबका हो जाएगा ध्याना करसा रसुन निकाल भाईया तोड़ दीजे अब सुन निकाल लिया जाएंगे मुहमाल अंजार नहीं मी कितने मज़े उठते हैं जी साहर सब रोज पहला आप ही गाता है नहीं साथ मानने अप्यक्ष मोहद है किसंगन जिला अंतरगत परखन दिगल बैंक अंतरगत धंगरा वाट नमबर छे PMJSY सरक से मिनाजूल के घर होते हुए बनबरिया स्कूल तक पक्की सरक नहीं होने से हजारों की आबादी काफी परभावित है जिस कारण जनता आक्रोसित है मैं सरकार से लोग हित में उपरोग सरक का निर्मान कराने की मांग करता हूँ पच्छिम चमाद जिला के बगाँ एक परखंड के कपरधिक्या से छुटकी पटी एनसाथ सो सताइस तक PWD सरक के आसपास के च्टो से पुलिस जिला अनुमर्डल कर जाले एवों परखंड कर जाले बगाँ से जोडता है अतक कपरधिका से छुटकी पटी एनसाथाइस तक PWD सरक को चोरी करन है तुमें सरगार से मांग करता हूँ तीराम चंदर प्रसाद अधर्श महुदे मेतली बिशे के पराथमिक अस्तर सों उच मादिमिक अस्तरधाइड मितला चत्रक समस सहचनिक विद्याले में एक सो अंकक मेतली भासा आ साहित अन्वार्ज विश्यक रूप में पड़ेवाक लेल सरकार्चों मांग कर इच्छी दाक्टर अनिकी एमरम मानिय धक्ष महुदे कटोरिया विधानसभा छेत्र अंतरगत पहसी प्रखंड के सी एंडी उच्छ विद्याले बहसी में स्टेडियम निर्मान की स्विकृति प्राप्त है किंतू प्राकलित राशी पुराना एवं कम होने के कारण समवेदक बहाल नहीं होने को तयार है अतर सरकार से वर्तमान महंगाई के अनुसार प्राकलित राशी बढ़ाने की सरकार से मांग करती हो त्री उमा कान सिंग माननिय धक्च महुद है पस्चिम चंपारन जीला के 56 मैना टान मुख्य पत्ध अंतराश्टिय सीमा नेपाल से जोडती है जिससे ब्योसाय ओम आवा गमन जादा होता है उक्त सडक कम चवड़ा होने से दुरघटना होती है अता 56 मैना टान मुख्य पत्ध का चोड़ी करन कराने की सरकार से मांग करता हूँ स्री अजीत कुमार सिंग मनिय धक्ष महुद है लोहिया स्वक्ष बिहार अभियान अंतरगत करेपालक सहायकों को मात्र 14,65 रुपे वेतन मिलता है जबकि दूसरे भी भागों में करेपालक सहायकों को 26,000 से ज्यादा वेतन मिलता है अता हलोहिया स्वक्ष बिहार अभियान अंतरगत करेपालक सहायकों की वेतन में ब्रिधी की मांग करता हूँ सिमती जेवती देवी मन्नी अध्यक्ष महुद है गया जिला अंतरगत प्रकंड मोहनपूर फतेपूर पत्मे शिला न्यास के बाद भी नेताने नदी पर पूल नहीं बना है या पूल एनेच दो से एनेच बेरासी एवं एनेच एकतीस को भी जोड़ेगा अतेव लोक हीत में पूल निर्मान हेतू सदन के माध्यम से सरकार से मांग करती। कार करने का अधिकार देने है तु सदन से मांग करता हूँ प्री महानन सिंग अध्यक्ष महुद पत्ना मुख सोन नहर पर अरवल के गोपाल बिघा में पूल निर्मान के लिए डिपी आर तियार है इसके अलावे जनसंहार वाले गाओं संकर बिघा के सामने रूपसागर बिघा के पास सरकार द्वारा घोसित पूल अभी तक नहीं बना है गोपाल बिघा एवं रूपसागर बिघा के पास पूल निर्मान की मांग करता हूँ स्री मुरारी मौंजा खिलाप सक्थ करवाई की मांग करता हूँ स्रीयारून संकर प्रशाद अध्यक्ष महदे ग्रामीन कार्ज विभाग जैनगर डिवीजन के बासो पटी प्रखंड की सरक मंडल टोला पतवना से चिलमिलिया शिरियापूर पत तक एबंग पांडे टोला गमरिया खोना तथा जैनगर के खिखिरिया टोला कुवाड से दुल्ली पटी छपराधी पत तक एबंग परसा ग्राम की पूरब से पस्चिम नहर तक की सरक जरजर है महदे का निर्मान सरकार करावे स्री अनिल कुमार महद पंचायत के गजहरवा गुलडिया घाट पर सुलिस गेट का निर्मान एवं गजहरवा गुलडिया घाट से महादे पूल तक नहरु राही निर्मान कारि को जन्हित में कराने की सरकार से मांग करता हूँ स्रीमत थिक भीता देवी मान्निय अध्यक्ष महोदय कोड़ा विधान सवा छेत्र अंतरगत परकंड कोड़ा के गेरावारी बजार एनेज 31 एवा एनेज 81 के मध्य मुख चौक पर परतेक दिन जाम लगा रहता है मुख चौक पर ट्राफिक पुलीस परती नुखती कराने है तू सदन के माध्यम से सरकार से मांग करती हूँ द्रीमती नीशा सिंग मान्निय अध्यक्ष महोदय प्रानपूर प्रकंड के रोसना में बरे वहान के आवगवन से हमेशा जाम की समस्या बनी रहती है लाभा रौसना पत के चौरी करन एवं रौसना हाट को अतिकर्मन मुक्त कराने है तू सदन के माध्यम से सरकार से मांग करती हूँ द्री जहरूल हुसाइन मानने अधर्ष महोद है कि संदन जिला अंतरगत पोठिया परखंड के राइपूर पंचायत में अवस्तित किसी महाविद्याले के पास जल निकासे होने के कारण जल जमा हो जाता है जिस से हजारों एकर भूमी के फसल सदिगर्स हो जाते हैं अत्र में व्क असतान में 14 नाला निर्माण करने की मांग सरकार से करता हूँ सिता मडी जिला के परिहार पर खंड अंदरगत सुतिहारा से सोतीनिया ग्रामिन कार्ज विभाग की सरक है जो जड़जर है आम आदमी को आने जाने में कठनाई होती है अता सुतिहारा से सोतीनिया सरक का निर्मान कराने की मांग सरकार से करती हूं त्री सुनील मनी तिवारी अध्यक्ष महुद है राज के सभी PDS तोकंदार अपने कार्जों का जिम्मवारी पुरवक निर्वाहन करते हुए गरीबों तक रासन पहुंचाने में अपना अहम जोगदान दे रहे हैं परन्तु उनका कमिशन काफी कम है और उन्हें कोई आवका पास भी नहीं मिलता है अता मैं सरकार से सभी PDS दुकंदारों को पर्ति मां 30,000 रुपे और गोदाम के भारा देने का मांग करता हूँ त्री हरुन कुमार सिंग अध्यक्ष महद है मुझफःपूर जिला अंतरगत मोतीपूर प्रखंट के मोतीपूर सरईया रोड में कल्यानी पूल से हर्दी बाजार तक जाने वाली सरक का वर्सों से काफी जरजर जिस्तिती में है जिसे आम जनता को आने जाने में बहुत कटनाईयों का सामना करना प स्री रामबली सिंग्यादब अधेक्ष्मावद है पस्वी चंपारन के लोरिया अंचल अंतरगत नुनीवा टोला बरवा बगलोचना बिर्ती मटियरिया बंगाली सरणार्थी कॉलनी मटियरिया बसंतपूर बिलवा धमवरा विर्दा बंदलित बस्ति दनियाल परसोना बारी टोला लचनोता वाशोका स्तंब को बार कटाव से शुरक्षित करने के लिए बार पुर विभागी ये करवाई हो सदन में मैं इसकी मांग करता हूँ पी किसंदन पासवान किसंदन जी खुलिए एक में ठरिये किसंदन जी आपका 69 सब्द है रोज मैं हाउस में करता हूँ आज पढ़ने नहीं दूगा आज अंते हम दिने हैं सुधार लोगा न अपने मेरे मेरे मेरी बास सुनिए ना मेरी बास देखे मैं यह क्यों कहता आपको उधार कर लिजेगा तो आपको हर बार मौका मिलेगा आगे तो ने ने करिएगा तो ट्रीक मानिया द्याच महुद है बिहार राज में दूद उतपादन है तूप किसा दो यहां पस्कौाल को दो आरा परतेक पंचायत में दूद उतपादन समीती का गठन किया गया दूद संग्रा है तो समीतियों की गाड़ी के माध्यम से जिला दूद संग्रा केंद्रों में भेजा जाता है गाड़ी बिलम होने के कारण दूद खराब हो जाती है एवं दूद संग्रा करने में काफी कठनाई होती है अता मैं राज सरकार से मांग करता हूं कि सभी का निर्वान कराई जाए एवं फ्रीजर का लगवाया जाए त्री किसंदर पास्वान क्रीदपूर पंचायत होते हुए हरसिधी पहाडपूर परखंड के इंगलीश चौग बजार को जोड़ने वाली नौ किलो मिटर सड़क जर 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 एवं चति गरस्त है आवागमन के दृष्टी कों से अती महदपूर सरक का निर्मान कराने का सरकार से मांग करता हूँ त्रियारुन सिंग मनिय अधक्ष महुद है राज में पैक्ष के चुनाओं में हर घर परिवार से एक मतता सुदस का नाम मतता सुची में नामीत करने कि सदन के माध्यम से सरकार से मांग करता हूँ त्रिय लवन कुमार मनिय अधक्ष महुद है अनुसुचित जाती अत्याचार निवारा नदिनियम के मुकदमों में बिलम से गिरफदारी एवं कोट से अव्यक्तों को तुरंत बेल मिलने से अनुसुचित जाती जन जाती वर के लोगों पर अत्याचार में बिर्धी हुई है सरकार से उक्त मुकद्मा में त्वरित ग्रफतारी एवं ठोस कारवाई की मांग करता हूँ प्रिस अंजेक मुहर सिंग अरे बिना माईक की आपकी आपकी आवास सुनाई पड़ी है से जी बोदिये माईक दो जी जीविका दीदियों के पुराने रिनमाफ करने के प्रखंड काईडरों को प्रखंड अस्तर पर 20,000, CLF अस्तर पर 18,000, 20 अस्तर पर 16,000 और SSG अस्तर पर 14,000 प्रती महमान्द भुक्तान करने तथा इन सभी को राज्य कर्मी का दर्जा दिये जाने की सरकार से मैं मान करता हूं प्रखंड के ग्राम पंचात हांसा के ग्राम लच्विपूर, शैनानी टोला, कभीर मठ के पास महादली टोला, परमानपूर महादली टोला होते हुए परमानपूर में बिनोध जादव के घर के पास गिदवास सिम्रा, बीच रोड तक 4 किलो मीटर कच्ची चलक का पकी करन कर करने की मांग मैं सरकार से करता हूँ, प्रिजे प्रकास यादब, मानिय अध्यक्ष महोदे, अररिया जीला अंतरगत भर्गमा प्रखंड के मनुलह पट्टी पंचायत वाड नमर 13 अस्थित गुलहा गों के लचाधार में पूल निर्मान की मांग सदन के माध्यम से करता स्रीमती भागी नथी देवी हूँ, प्रिजे प्रखंड के आज लेप बेतन नहीं के मिला, आज हम अपने से निवेदन करता हैं इस सरकार से की प्रखंड के बेतन दिलवायों के किर्पा कर लिए श्री प्रिंदर पसाद गुपता मानिय अध्यक्ष महुद है, राजकर्वियों के भत्ता देने समंदी बित विवाग के पत्रांग 60-11 दिरांग 11-8-23 के आदेशा नुसार, चंपारन रेज्ज के बगहा मुतियारी पुलिस जिलों में अंग्रचक के पद पर तैनात आरच्छियों को भत्ता मिलता है, लेकि मानिय अध्यक्ष महुद है, भागरपूल जिला के अकबर परखन निवासी, नगंदर सागे पुत्री नर्सिंग छात्रा, साक्षी कुमार को दिरांग 22-2024 को अपरादियों ने साजिस कर, गला दबा कर हत्या कर दिया, जिसका कहलगाम थाना कान संख्या 134 वाई 24 दर्ज ह अता घटना के उस तरिया जाच कर, अपरादियों के सिर्गिरफतारी की मांग सरकार से करता हूँ अध्यक्ष महोदय, UGC के नए क्राइटेरिया के कारण, बिहार में दुरस्त शिक्षन संस्थानों के बंद होने से, संबंधित कर्मियों का भविश्य संक्ट पर आ गया है, बिहार में दुरस्त शिक्षा केंद्रों वर निजसालियों को पुना प्रारंब करने, उनके कर् संबंधित विश्य विद्यालियों में उनका सामंजन करने की मांग सरकार से करता हूँ. सरकार के सपष्ट निर्देश के बावजूद, प्रखंड विकास पतादिकारी और प्रखंड पंचायती राज पतादिकारी के बीच के कारियों के विभाजन को लेकर, उत्पन विवाद और पंचायतों के अवरुद कारे के आलोक में, मैं सरकार से पुना उक्त दोनों पत सपष्ट रूप से कारियों के विभाजन की मांग करती हो। मानिया ध्यक्ष महोदय, बिहार के अनुदानित सभी कोटी के विद्यालेओं, महा विद्यालेओं में कारियरत, सिक्छा केम, सिक्छ केतर, करमचारी दसकों से, लंबी तनुदान की राजी न मिलने से आर्थिक संकट के कारण, मिर्टु सहिया पर पड़े हुए हैं, लंब मानिया ध्यक्ष महोदय, पुर्वी चंपारन जिला के फिनहरा प्रखंड के हाजी फरजन्द हाई स्कूल प्लस टू का भवन पिछले दस वर्सों से जेड़न सिन अवस्था में है, जिसे छात्रों को पठन-पाठन में काफी कठिनाई होती, मैं जनहीत मेयुक्त विद्या के भवन निर्मान करवाने की मांग करता हूं. अधेक्स महोदय, भोजपुर जिला के आरा, पीरो, जगदिशपुर, सापुर भिहियां, सहीत राज के लाखो फुटपाथी दुकंदार, सड़क किनारे दुकान लगाकर अपनी जीव का चलाते हैं. जाम और संदिजकरन की याड में परसासन द्वारा हमेशा उन्हें उजाडने का अभियान चलाया जाता है. उनके लिए भेंडिंग जोन और ब्याज मुक्त कर्ज की मांग करता हूं. स्री अक्तरू लिमान. हितर बना रहें उस पर मैं कारवाई की मांग करता हूं. स्री कुमार सेलेंडर. स्थानिये मजदूरों को विलम से न्याय मिलता है. मैं सरकार से श्रम ने आयाले मुतिहारी में नियमित पीठासीन पदादिकारी को पदस्थापित करने की मांग करती हूं. स्रीक पबन कुमार यादब. अब दियाना कर से सुचना है लिए जाएंगे. समय दर्सील मामला है सर, मौका नहीं है दोस्ते फर्मर रखे बात को. के सर, अभी सरकार ने, डिपार्टमेंट ने एक सर्कुलर जारी किया है, के जमाबंदी में जिसका नाम नहीं होगा, वो जमीन दर्सी नहीं कर सकेगा. और पेंडिंग में काफी है सर, मौका ने के मामले में, बेटियों की शादिया रुकी हुई है, मैंने बीमारों का इलाज रुका हुआ है सर, फन्त पिसाद हो गया है सर, फंचाने में सर, ये मामला सर, के बिसेश कंपएंट चलाकर पहले मूर्टेशन करा दिया जाह," मूटेशन में होल लाइन होने से बड़ी दिक्कत हुआ है सर. मानिय अध्यक्ष महदय प्रस्तू ध्यानाकरसंग के प्रसंग में कहना है कि प्राचीनतम देभासा संस्कृत के सरक्षन संबर्धन और नई पीडियों में इसकी जानकारी परचारी करने के लिए राजसरकार द्वारापूर्व से ही मिथला संस्कृत अस्थान कत्तर अध्यन एवं सोच संस्थान दर्भंगा की अस्थापना बर्स 1951 में की गई है इस संस्थान में अस्थापना काल से ही में संस्किर्थ पी एच डी एवं डी लिट की उपाधी परदान की जाती है यह संस्थान अपने पठन पाठन एवं संस्किर्थ भासक छेतर में उन्यन कार्ज के लिए जानी जाती है इस संस्थान के द्वारा पांडी लुपियों पर आधारित 75 गरंद तथा सोध पत्रिका 35 खंडों में कुल 135 पुस्तके एवं पत्रिकाओं का परकासन किया जा चुका है यह संस्थान क्रियासील है राज सरकार के समक्ष किसी अन संस्कित सोध संस्थान की अस्थापना का कोई प्रस्ताव विचारा धीन नहीं है एक तो मैं जानकारी और कर दू कि सरकार ने खोला नहीं था महराज दरहंगा ने खोला था 51 में सरकार ने बाद में अधिगरेत क्या थैं कोई अधि नहीं लेकिन सारी पांडुलीपियां जरजर हालत में हैं 75 प्रकासित हुई है जरूर लेकिन 10 हजार करीब पांडुलीपि वहां परी हुई है और पांडुलीपि का रख रखाओ कि कोई व्यवस्ता नहीं है कि विशेष कार योजना बनाकर पांडुलीपियर काम करना चाहती है और दूसरी एक और बात मैं कहना चाहता हूं कि यह जो ध्याना कर्शन है इसका मुख्यू उदेश संस्कृत बिशाय का संस्कृत भासा का और संस्कृत पढ़ने वालों का प्रचार प्रसार उद्देश है और इसमें मैं पूछ उस्तना चाहता हूं कि बिहार संस्कृत शिक्षा बोर्ड 45-50 साल पहले बनी थी और बनने के बाद उसमें करीब 1000 विद्याले को प्रशुकृत दी तरखा भी दी रही है लेकिन 40 बर्स पहले भूमी और भवन दाताओं ने मकान बना दिया था और सरकार ने अधिक्रित किया हूं क्या कोई क रिवाड के लिए जो था संस्कृत शिक्षा बोडा उसके दुश्तों कि निऀुकती हो जाए और वहां भवन हो जाए इसकी कार शार्कार कर्या इसका परिए भीनों ऑ। जो सोच संस्थान की चर्चा हुई है मेरे घर के बगल में है उसको डाक्टर देश के प्रथम राष्पति है डॉक्टर राज़न्द परसाज जी ने उसका उद्गाट सिलन्यास किया था इसलिए मैं मानिय मंत्री जी से अग्रह करना चाहता हूँ इन्होंने भी चर्चा की है कि वहां कही तरह के कारे हो रहा है पांडुली पिया जारो वर्ष पुरानी है तो मैं पूछना चाहता हूँ क्या उसका कुछ जिर्णोधार उस सोच संस्तान का करना चाहते हैं मानिय मंत्री जी मैं यह पूछना चाहता हूँ और मालूं नहीं है कि संस्केर्थ आब था वली इस भारत में नहीं महुद है अंतरा segu अस्तर पर जानकारी होना चाहिए बात जो उन्होंने कहा है वो बिनोच जी ने कहा है जो पांडुलीपी है वो संक्रक्षित नहीं हो पाई है तो जरूर सरकारिश पर ध्यान दे ताकि पुरानी पांडुलीपीयां तो यादा बेता होगा अगाँまだ साहरों के बाहर से बाईपास द्वारा एनेच है जो उसे जोडते हुए दो एनेच है जो उसे जोड़ते हुए मार के प्रात्रमिक्टा के आधार पर उपलब्द कराने के निर्णे के अलोक में भोजपूर जिला के मुख्याले आरा के अंतरगत धनुपरा एनेच थर्टी से चंदवा एनेच एटी पोर बांध का चवरी करन उच्छी करन करते हुए पतना आरा पत एवग आरा बकसर पत को जोड़कर भारी गाडियों एवग अन्य बावनों को सहर से बाहर मार के उपलब्द साथ होने से सैकडू गाव एवग आरा सहर को जाम एवग नार की अिस्तिति से मुक्ति दिलाने हे तुदो हम सदन के मnadब हम से सरकार का द्यान अक्रि श्थीमें पृष्णक्र बाइपास के दर्मान हें सातंसे दो चुलब स्नप्रक्ता का अधिन विष्णक्रिप बाइपास कि उजण है निथे रूषित प्रीजुना परतीवद ब्रभाब को प्राप्त शैसादन को बृप्त बाइपास रिमान प्रभीतार किया जाएगा प्राप्त है लेकिन आप कहते हैं कि रासी के उबलब्द कौन कराएगा रासी उबलब्द भी कराएगा उसको करवाद है सव डेड़ सव दो सव गाउं उससे जुड़े हुए हैं मोदा और बहुत वो इंपोर्टेंट वो रास्ता है और आरा में जाम दिन रात लगा रहता है और नार्किये इस्तिती है उससे मुक्ति मिल पाएगी सब्सक्राइब जानते हैं इनेस से जुड़ा हुआ मामला है तो सरकार इसके बारे में प्रस्ताव बना के भारसकार को भेज़ती है वहां से पैसा आता है तो होता है सरकार इस पर कारवाई कर रही है दंबीर है सरकार बैठिए मानि सब्सक्राइब लादी तुर्यान मंडल आपनी सुचना को पुड़े पढ़िए मंडल जी अज़क मोद है गंगोत्री से गंगा निकलकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है तथा इसी क्रम में प्रती दिल आर्मों की उसिक जल बेकार हो जाता है यदि भागल की जिला के सुल्तानियंग में गंगा से जल को लिप्ट कर बंगा जिली के हर्मोना डेंप में संचित कर लिया जाए वहदे बस्विसित यह है कि बांका जिले के चानन प्रखंड के बदवा नदी पर बदवा डेंप हनुमाना डेंप निर्मीत है हनवाना डैंप से मुगेर जिले के संग्रामपूर, तारापूर, असरगाज, परखंड, बाका जिले के बेलहर, संभुगांज, एवं फुली डुवर परखंड, तथा भागरपूर जिले के सुल्ताज्मित परखंड में सिचाई सुबधा उपलब्द कराई जाती है हनवाना डैंप के जल अधिगरहन छेतर में कम बरसापात होने की स्थिति में नहर की अंतिम छोर तक सिचाई सुबधा उपलब्द कराने में कटनाई होती है अता गंगा नदी से जल उद्वा कर हनवाना डैंप में जल संचय करने की कार्ज की तकनिकी आर्थिक ख़वजादा एकी जांच की जाएगी हम अभार जख करते हैं सर्थ जख्ष महोदे इसमें अस फ़स्ट बता देना चाहते हैं तेम्प की 30 बर्सों में जल संचय के डाटे के आधार पर आवस्चत की जल की मातरा काकलन किया जा रहा है मोदे योजना कार्ज में के ब्याय के आधार पर और्थात लाव लागत अनुपात के आकलन कर योजना के कार्यवन Canowal आपको सब्सक्राइब करना है कि विविन विश्यों के संबंद में पटल पर रखे गए बिरोड के अंसर फुल एकसो शंताओं याजिकाएं प्राप्त हुई है अब सभा की कारवाई दो बजे दिन तक के लिए सगित की जाती है अब सब्सक्राइब करना हुई आपको सब्सक्राइब करना है झाल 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 झाल